तो hello hi guys, welcome back to your own academy Abhi Academy. दोस्तों मैं लेकर आया हूं आज आपके सामने parallel combination of resistances, science का एक महत्वपूर्ण उपविषय जो एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है science के लिए, विज्ञान के लिए, यानी कि समांतर क्रम में समांतर क्रम में संयोजन करना प्रतिरोधों का। तो देखते हैं कि किस प्रकार से प्रतिरोधों का संयोजन किया जाता है समांतर क्रम में, यानी कि पैरेलल कॉम्बिनेशन में। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि पैरेलल कॉम्बिनेशन आखिर होता क्या है। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में इस प्रकार से होता है कि कुछ रेजिस्टेंसेस होते हैं, जिसमें हमने ले लिया एक ये रेजिस्टेंस है, दूसरा ये रेजिस्टेंस है, तीसरा ये वाला रेजिस्टेंस है। इस प्रकार से कुछ रेजिस्टेंसेस हैं। अब ये जो रेजिस्टेंस हैं ये आपस में एक समांतर क्रम में जुड़े हुए होते हैं, यानी कि इसका पहला वाला सिरा किसी एक बिंदु ए पर मिला हुआ होगा और इसका भी पहला सिरा इसी बिंदु पर और इसका भी ये वाला सिरा इसी बिंदु पर मिला होगा, और जो दूसरे सिरे हैं वो किसी अन्य बिंदु बी पर आपस में एक दूसरे से मिले हुए होते हैं। इस प्रकार से ये बिंदु बी ले लिया, तो ये तीनों जिस जो इसके सिरे हैं, अंतिम सिरे हैं, वो किसी बिंदु बी पर मिले हुए हैं। तो ये हो गया हमारे पास पैरेलल कॉम्बिनेशन इस प्रकार से। अब इसमें होता क्या है, ये जो पहला वाला प्रतिरोध है इसको नाम दे दिया आर वन, दूसरे वाले को नाम दे दिया are to, तीसरे वाले को नाम दे दिया आर थ्री. जरूरी नहीं है कि तीन ही होंगे, ज्यादा भी हो सकते हैं, चार पांच छह इस प्रकार से हो सकते हैं, या फिर सिर्फ दो भी हो सकते हैं। कम से कम दो होंगे और अधिक से अधिक कितने भी हो सकते हैं। तो हमने यहाँ पर तीन लिए हुए हैं। अब इनमें जो है बहने वाली धाराएं जो है, जिस प्रकार से प्रतिरोध अलग-अलग हैं उसी प्रकार से धाराएं भी अलग-अलग हो गई, यानी कि पहले प्रतिरोध में जो धारा प्रवाहित हो रही है वो I one है, इस वाले में आई टू है और इस वाले के लिए I three है। तो इस प्रकार से धाराएं हो गई हो गई। लेकिन क्या है इसमें जो वोल्ट है, विभव है, विभवांतर है, वो जो हमारे पास विभव है यहाँ पर वो नियत रहता है, यानी कि सिर्फ V ही रहता है, V इसमें यहां पर विभव रहेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो V हो गया, I1, I2, R3 इसकी धाराएं हो गई और R1, R2, R3 इसकी प्रतिरोध हो गए। तो इनका संयोजन, इनका कॉम्बिनेशन, इनको टोटल करके निकालना है, वही हम यहाँ पर फाइंड आउट करेंगे कि किस प्रकार से इनका टोटल किया जाता है, तुल्य प्रतिरोध जो है किस प्रकार से ज्ञात किया जाता है। तो करेंगे क्या, वही ओम का नियम, ओम का नियम लेकर आएंगे ओम के नियम से। दोस्तों यदि आपने पहली वाली क्लास हमारी जिसमें हमने डिस्कस किया था कि किस प्रकार से सीरीज कॉम्बिनेशन में हम रेजिस्टेंसेस को सॉल्व करते हैं, वो अभी तक नहीं देखी है तो जल्दी से उसको भी देख लीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी हम देखते हैं ओम के नियम से पैरेलल सीरीज, पैरेलल कॉम्बिनेशन को। तो ओम का नियम जो है वो है V is equal to I into R, यानी कि जो वोल्ट होगा वो आई धारा और प्रतिरोध के गुणनफल के बराबर होगा। तो ये हो गया ओम का नियम। अब इसमें क्या है, हमारे पास I one I two R three तीन धाराएं हैं, R one R two R three तीन ही प्रतिरोध हैं। तो क्या करेंगे, इसी को चेंज करके हमने लिख लिया, आई को निकाल लिया हमने यहां से, तो ये हो जाएगा I is equal to R upon V, यानी कि आई को इधर लेकर आ गए, सॉरी माफ करना, ये इस प्रकार से नहीं होगा, ये हो जाएगा I is equal to, I को यहीं पर छोड़ा, आर इधर जाएगा। अब इसको थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिए दोस्तों कि यहाँ पर हमसे मिस्टेक क्या हुई, गलती क्या की हमने। ये हमारे पास V is equal to I into R था, हमें I को सिंगल छोड़ना है, I की वैल्यू निकालनी है, V और R को अलग लेकर जाना है। तो क्या करेंगे, I को इधर ही छोड़ दिया, जो सिंगल चाहिए उसको वहीं पर छोड़ दो, बाकी जो भी उसके साथ का है उसको दूसरी साइड लेकर चले जाओ। तो यहाँ पर R बचा हुआ है तो R को इधर लेकर आएंगे, R जो इधर आएगा वो यहाँ पर क्योंकि मल्टीप्लाई में था तो इधर ये डिवाइड में हो जाएगा, यानी कि I is equal to V upon R हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आ गया हमारे पास I is equal to V upon R, तो V upon R हमने यहाँ पर इसको कर दिया है ओम के नियम से। ठीक है दोस्तों, तो I is equal to V upon R आ गया है हमारे पास। अब I जो है वो तीन है, I one, I two, I three. तो इसी प्रकार से हम क्या निकाल लेंगे, I one is equal to I one के लिए V, V का मान क्या है, V तो नियत है, कांस्टेंट है, तो V, V ही रहेगा, यानी कि V upon R। R की जो वैल्यू है वो चेंज हो रही है, I one के लिए आर वन है तो I one is equal to V upon R one हो जाएगा। आई टू निकालेंगे, I two is equal to V तो V ही रहेगा, अपॉन आर की वैल्यू रखेंगे, आई टू के लिए आर की वैल्यू are to है तो I two is equal to R two. I three के लिए इसी प्रकार से I three के लिए V upon are three हो जाएगी। यहाँ पर हमारे पास तीन इक्वेशंस आ गई हैं, तीन इक्वेशंस हैं, इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ये सेकंड और ये थर्ड हो गई। इस प्रकार से तीनों इक्वेशंस को ध्यान से देखेंगे। अब जब देखा हमने कि I one, I two, I three की वैल्यू है, यानी कि तीन अलग अलग वैल्यू दी हुई हैं धाराओं की, तो अब जब इन धाराओं को जोड़ेंगे यानी कि तुल्य धारा निकालेंगे, कुल धारा निकालेंगे, इसी के बाद से हम यहां पर चल रहे हैं कुल धारा। कुल धारा जो होती है वो होती है I is equal to I one plus I two plus I three, यानी कि तीनों को जोड़ देंगे तभी तो टोटल निकलेगी। इसको, इसको, इसको तीनों को जोड़ देंगे तो एक टोटल जो धारा है, इसकी कुल धारा है, वही तो निकल जाएगी। तो I is equal to I one plus I two plus I three आ गया है। I की वैल्यू क्या है हमारे पास, जो ओम के नियम से निकाली थी, यानी कि ये वाली, इसको रख लेंगे तो I की वैल्यू रख देंगे V upon R is equal to V upon R हमने रख दिया है। अब हमें चाहिए I one की वैल्यू, I one की वैल्यू इक्वेशन नंबर फर्स्ट से लेकर आएंगे V upon आर वन, तो V upon are one रख देंगे, प्लस आई टू की वैल्यू रख देंगे V upon R two plus V I three की वैल्यू रख देंगे V upon are three. तो तीनों वैल्यूज हमने रख दी हैं। अब क्या देखेंगे दोस्तों, हमें देखना है कि इनमें क्या कुछ कॉमन है। अगर कॉमन है तो उसको निकाल लेंगे, नहीं है तो छोड़ देंगे। तो देखा हमने कि भी यहाँ पर V V V V V common है, आर दिख रहा है, लेकिन आर तो समय समय पर चेंज हो रहा है। यहाँ पर सिर्फ आर है, यहाँ पर आर वन है, यानी कि चेंज हो गया, are to है चेंज हो गया, आर थ्री है चेंज हो गया। तो वी जो है वो चेंज नहीं हो रहा है, कांस्टेंट है। तो वी को कॉमन ले लेंगे। वी को जब यहाँ से कॉमन लिया तो ये बचा वन अपॉन आर, तो V into one upon R बचा है यहाँ पर, इज इक्वल टू यहाँ से भी वी कॉमन ले लिया तो ये बच गया one upon R one plus यहाँ से भी वी कॉमन ले लिया तो one upon R two plus यहाँ से भी वी कॉमन लिया है तो वन अपॉन आर थ्री, यानी कि V into one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, इस प्रकार से हमारे पास से बच गया है, is equal to V upon one upon R है। तो यहाँ से वी से वी कट जाएगा, दोनों सेम सेम है, तो वी से वी कट गया, क्या बचा one upon R, one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. इस प्रकार से हमारे पास ये one upon R one R की वैल्यू आ गई है। तो कुल प्रतिरोध जो होता हो जाता है वो यही हो जाता है, यानी कि one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two R two plus one upon R three. तो इस प्रकार से हमारे पास तुल्य प्रतिरोध आ गया है, जिसको हम ओम में लिखते हैं, यानी कि ओम इसका मात्रक लिख देते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था हमारे पास कि किस प्रकार से पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंसेस को कंबाइंड किया जाता है, यानी कि किस प्रकार से इनको संयोजित किया जाता है, संयोजन किया जाता है। तो ये हो गई इसकी डेराइव्ड इक्वेशन, डेरिवेशन हो गई है हमारे पास इसकी। तो जो भी हमारे पास क्वेश्चन में वैल्यू देगा R one R two R three की, उनको इसमें पुट कर देंगे और सोल्व करने के बाद इसको निकाल देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इसी के साथ थोड़ा सा देख लेते हैं, यदि सिर्फ आर की वैल्यू यानी कि जो प्रतिरोध है वो सिर्फ दो दिए हुए हैं तो इसके लिए एक छोटा सा फॉर्मूला हम यहाँ पर निकाल लेते हैं इस प्रकार से। यदि सिर्फ दो ही हमारे पास प्रतिरोध दिए हुए हैं तो वही हो जाएगा one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two. तो इसको इस प्रकार से कर सकते हैं, आर वन आर टू इसका जो हमारे पास एलसीएम है वो आ गया है, तो R one into R two हो गया। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा R two plus R one, तो one upon R is equal to ये, या फिर इस प्रकार से लिख दें कि one upon R is equal to R one plus R two upon R one into R two. इस प्रकार से भी हम इसको लिख सकते हैं। यदि सिर्फ दो प्रतिरोध हमारे पास दिए गए हैं तो तब के लिए हम इस फॉर्मूले को सीधा सीधा पुट कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये ओम में इसका आंसर हो जाएगा। तो ये थी डिराइव्ड इक्वेशन। इस प्रकार से हम जो हमारे पास समांतर क्रम में प्रतिरोध आते हैं उनका संयोजन करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ इस क्लास के से लेता है, तो इसी के साथ दोस्तों इस क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में समांतर क्रम और श्रेणी क्रम के क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल स्पेशल स्टूडेंट्स के लिए बनाया गया है। समय-समय पर हम आपको नई-नई क्लासेस अवेलेबल यहाँ पर कराते रहेंगे। तब तक के लिए दोस्तों bye bye, wish you happy exams.